नमस्कार दोस्तों, आज अपना ऑटोमोबाइल का पेपर है एक तारीख को, एक मार्च को, और ऑटोमोबाइल प्लस टू का, लेवल फोर का, और उसकी हम तैयारी करवा देते हैं। पूरी बुक का सिर्फ पंद्रह मिनट में तैयारी करवा दूँ मैं, पर मोटा मोटा पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। सिर्फ वीडियो देखने की ज़रूरत है, दो चार बार इसको देखो, पास होने की गारंटी मैं लेता हूँ, ठीक है। और शुरुआत करते हैं टाइम वेस्ट ना करते हुए, क्योंकि सिलेबस काफ़ी है, समय कम है। सबसे पहले हम अपना चैप्टर आता है इसमें सर्विस मैनुअल का। सर्विस मैनुअल क्या है? सर्विस मैनुअल सेवा पुस्तिका। सेवा पुस्तिका एक अपना गाड़ी का पूरा रिकॉर्ड है, पूरी जो टेक्निकल जानकारी है गाड़ी के बारे में सब इसमें रहती है कि part number, engine number, chassis number, कौन सा पार्ट कहाँ है, कब सर्विस ड्यू है, कब सर्विस होनी है, पूरा एक किस्म से ये गाड़ी की जन्मपत्री है। और इसको कौन प्रोवाइड करवाता है? सेवा पुस्तिका को वाहन निर्माता, इसका जो मैन्युफैक्चरर है उसको वो करवाता है। हर मैकेनिक के पास इसका रहना ज़रूरी है, ठीक है। कोई भी काम करने से पहले अपना प्रैक्टिकल वर्क या कोई भी गाड़ी में खराबी है तो सर्विस मैनुअल को रेफर करते हैं, ठीक। फिर नेक्स्ट था अपने फास्टनर। फास्टनर क्या है? दो या दो से अधिक धातुओं को जोड़ने के लिए जिस चीज़ का हम प्रयोग करते हैं वो फास्टनर है। यांत्रिक फास्टनर, मैकेनिकल फास्टनर, जैसे नट, बोल्ट, स्टड, रिविट और वेल्डिंग, सोल्डरिंग, ये सब क्या है? फास्टनर हैं। फास्टनर में नट, नट को सबको पता है, नट, नट जो है बोल्ट के ऊपर चढ़ता है, आंतरिक चूड़ियाँ होती हैं, नट, नट कई प्रकार के होते हैं। बोल्ट, बोल्ट का एक हेड होता है और इसमें एक्सटर्नल बाहरी चूड़ियाँ होती हैं। फिर आ गया अपना स्टड। स्टड का क्या है? स्टड एक यांत्रिक फास्टनर है। स्टड, स्टड मैकेनिकल फास्टनर है जिसके दोनों सिरों पर बाहरी चूड़ियाँ होती हैं, ठीक है। स्टड, स्टड जैसे व्हील स्टड, व्हील स्टड कहाँ लगता है? व्हील के हब में जहाँ हम पहिया फिट करते हैं उसको स्टड के अंदर लगा देते हैं, ऊपर से नट लगा देते हैं और स्टड होते हैं, दोनों तरफ थ्रेड रहते हैं, बाहरी थ्रेड रहते हैं। इंजन स्टड, इंजन में भी रहते हैं, अपना इंजन ब्लॉक है, सिलेंडर हेड है, जहाँ फिट करते हैं ना उधर स्टड रहते हैं, दोनों तरफ थ्रेड रहते हैं। इसके बाद वाशर आ जाते हैं। वाशर क्या है? वाशर एक पतली प्लेट है, डिस्क टाइप की होती है, सेंटर में एक होल रहता है जिसको इनर डाया और आउटर डाया, इसका जो आउटर डाया है वो इनर डाया से लगभग डबल होता है। ये धातु या प्लास्टिक के बने होते हैं। वाशर तीन प्रकार के होते हैं, एक चपटी वाशर, स्प्रिंग वाशर और लॉकिंग वाशर। रिवेट, रिवेट क्या है? रिवेट है एक अर्धस्थायी यांत्रिक फास्टनर है। अर्धस्थायी यांत्रिक फास्टनर है, एक तरफ पे हेड रहता है, इसके चूड़ियाँ वूड़ियाँ कुछ नहीं रहती, सिर्फ ड्रिल से होल करते हैं दो धातुओं के बीच में, दो पट्टी ही धातुओं के बीच में, और उसमें लगा देते हैं। दूसरा हेड हमें बनाना पड़ता है, थोड़ा नरम धातु का रहता है। रिवेट कई प्रकार के होते हैं। फिर इसके बाद हमारे मेजरिंग टूल थे। मेजरिंग टूल, मेजरिंग टूल में direct measuring tool, indirect measuring tool. Direct कौन से हैं? जिसमें दूसरों की हेल्प की आवश्यकता नहीं होती, जैसे स्टील रूल है, स्टील टेप है, वर्नियर कैलिपर्स, वर्नियर कैलिपर्स है और अपना dial micrometer, caliper, digital micrometer. Digital micrometer से क्या है, डिजिटल माइक्रोमीटर फाइनल रीडिंग को प्रदर्शित करता है। अब अपने एंगुलर मेजरिंग टूल मतलब कोणीय मापक या उपकरण जैसे protractor, bevel gauge, universal protractor, dial gauge. Dial gauge क्या है? डायल गेज एक जम बिल्कुल सही स्टिक व परिशुद्धता के लिए मापन उपकरण है dial gauge. Dial gauge rack and pinion के सिद्धांत पर कार्य करता है। एक परिशुद्ध घड़ी के समान, एक घड़ी के समान होता है, घड़ी के जैसे दिखता है ये। फिर नेक्स्ट चैप्टर था अपना डैशबोर्ड पे उपकरण। डैशबोर्ड पे क्या क्या रहता है? डैशबोर्ड जो ड्राइवर के सामने सामने क्या क्या लगा रहते हैं, जितने भी मीटर हैं, स्पीडोमीटर है, टैकोमीटर है, ऑडोमीटर है, अब जितने भी गेज हैं, फ्यूल गे, गेज हैं, टेम्परेचर गेज है, प्रेशर गेज है, लाइट टेम्प वार्निंग लाइट हैं, seat belt warning light, indicator हैं, प्रेशर गेज है, H V A C, H V A and A C, heating ventilation and air conditioning system है, ऑडियो वीडियो, जीपीएस मतलब navigation, GPS global positioning system, ये सब कहाँ पे रहते हैं? डैशबोर्ड पे। हाँ, इसमें स्पीडोमीटर वाहन की स्पीड को मापता है, टेकोमीटर इंजन की इंजन की आरपीएम को मापता है, और odometer, odometer is a speed recorder, ये स्पीड को रिकॉर्ड करता है। ठीक है। फिर उसके बाद अपना वाल्व मैकेनिज्म आ जाएगा। वाल्व मैकेनिज्म, वाल्व मैकेनिज्म में क्या है, ओ एच वी और O H C, overhead valve mechanism, overhead cam mechanism. Overhead valve mechanism और वाल्व हेड केम मैकेनिज्म में क्या क्या रहता है? इसमें रहता है inlet, inlet valve, exhaust valve, valve guide, valve spring, और बस इस तरफ इसमें अंतर क्या है इनलेट और ओ एच वी और O H C. O H V overhead valve, overhead valve में क्या रहता है, in this case cam shaft fixed in the crankcase. इस स्थिति में जो अपनी केम शाफ्ट है वो कहाँ से रहेगी, क्रैंक केस में। क्रैंक केस में मतलब नीचे, ठीक है, ओ एच वी में। ओ एच सी में क्रैंक शाफ्ट कहाँ रहेगी, केम शाफ्ट कहाँ रहेगी, ओ एच वी में केम शाफ्ट रहेगी अपनी हेड में, सिलेंडर हेड। सिलेंडर हेड कहाँ रहता है, ऊपर। ओ एच सी में केम शाफ्ट ऊपर रहेगी, ओ एच सी में केम शाफ्ट ऊपर, ओ एच वी में केम शाफ्ट नीचे क्रैंक केस में, ठीक है। अच्छा, reason for valve leaking, valve leaking के क्या क्या कारण है, वाल्व लीकिंग से क्या क्या नुकसान है। नुकसान में तीन चीज बता रखी है, आंख मीच के लिख दो गाड़ी में कोई भी नुकसान में क्या नुकसान रहेगा, पिकअप, माइलेज और परफॉर्मेंस, इस पे फर्क पड़ेगा। और वाल्व लीकेज से हार्ड स्टार्टिंग हो जाएगी, वाल्व स्टिक करेंगे और वाल्व लीकेज में इंजन ओवर हीट हो जाएगा।
ठीक है, वाल्व लीकेज का हो गया, अब अपना आ गया वाल्व का हो गया। अब पिस्टन रिंग, पिस्टन के ऊपर जो तीन छल्ले होते हैं ना, उसको पिस्टन रिंग बोलते हैं। तीन होते हैं, दो कंप्रेशन, एक ऑयल स्क्रैपर। कंप्रेशन, कंप्रेशन और इनका काम क्या है, ऑयल रिंग का काम क्या है, किस लिए होती है रिंग? रिंग क्या है, एक तो अपने कंबस्टन चैम्बर को सील कर देती हैं ताकि हमारा जो कंप्रेशन है, जो गैस है, वो लीक ना हो। ठीक है। दूसरा हीट ट्रांसफ़र करते हैं। हीट कैसे, जब अंदर इंजन में जो कंबस्टन चैम्बर में इग्निशन होता है तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है। उस टेम्परेचर को जो पिस्टन, पिस्टन से किस में आएगा, रिंग में, रिंग से कहाँ, सिलेंडर वाल में हीट को ट्रांसफ़र करेंगे। और जो ऑयल रिंग है या ऑयल स्क्रैपर रिंग है, जो पिस्टन की दीवारों पे, अपने सिलेंडर वाल पे जो ऑयल है उसको स्क्रैप, स्क्रैप मतलब पहुँचना, उसको पहुँच के वापस किस में, क्रैंककेस में, सम्प में वापस ले आती हैं। और उसके बाद अपना कूलिंग में आ गया, नेक्स्ट चैप्टर कूलिंग।